नमस्कार दोस्तों, welcome to Pooja Upreti Diaries. आज के हमारे इस Video में हम आपको बताने वाले हैं कि इस Video में हम क्या करने वाले हैं और आप इससे क्या सीख सकते हैं। ये एक ऐसी सीरीज़ है जिसका आप सभी को बहुत बेसब्री से इंतज़ार था। कई सारे व्यूअर्स ने हमसे पूछा कि आप ये वीडियोस बनाते कैसे हैं, तो हम इस Video में आपको बताने वाले हैं कि हम इस वीडियोस में कैसे रॉ वीडियोस बनाते हैं और कैसे इस वीडियोस को एडिट करके हम अपना फाइनल प्रोडक्ट आपको दिखाते हैं। तो सबसे पहले चलिए हम देखते हैं कि हम इस वीएफएक्स वीडियोस को कैसे बनाते हैं और हम फाइनल प्रोडक्ट क्या आपको दिखाते हैं। तो इस सीरीज़ के Video में जैसा कि आपने देखा कि हम कैसे अपने फाइनल प्रोडक्ट को बनाते हैं, अब हम आपको बताएंगे इन वीएफएक्स वीडियोस को बनाने के लिए हमें क्या-क्या चीज़ें करनी होती हैं जो कि हम पहले से प्रिपेयर करके रखते हैं। तो सबसे पहले होता है हमारा रॉ Video जो कि इस प्रकार का बनता है।
करो।
तो जैसा आपने देखा कि रॉ Video तो हमने बना लिया है, अब हम इसको हम आपको दिखाते हैं कि कैसे हम इस वीडियोस को एडिट करते हैं। अगर आप हमारे चैनल पे न्यू हैं तो प्लीज़ हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आपको ये सारे ट्रिक्स और मेथड्स पता चलती रहें और आप भी अपने चैनल को हमारी तरह ग्रो कर पाएँ। तो रॉ Video भी आपने बना लिया है, अब हम आपको स्क्रीन पे लेके चलते हैं और आपको दिखाते हैं कि इस Video को हम स्टेप बाय स्टेप कैसे एडिट करते हैं और कैसे हम इस फाइनल प्रोडक्ट तक लेकर के आते हैं।
You cut install आप कर लीजिए अपने प्ले स्टोर से। न्यू प्रोजेक्ट में जाना है, जाने के बाद जो रॉ Video हमने बनाया था उसको इंपोर्ट करने के बाद इसमें हमारा जो एक्स्ट्रा पार्ट आप देख रहे हैं जहाँ से वो चलना शुरू कर रहा है उसको हमको स्प्लिट करके कट कर देना है। ये स्प्लिट में क्लिक करेंगे, स्प्लिट करके डिलीट करके इसे कट कर देंगे। फिर हम इसको वापस से चलाएंगे। जैसे ही बच्चे ने पानी डालना शुरू किया है यहाँ पे हमको इसको पॉज कर लेना है। पॉज करने के बाद पीआईपी ऑप्शन में जाके हमने पहले से ही ग्रीन स्क्रीन का इफ़ेक्ट डाउनलोड करके रखा हुआ है लड़की वाला, इसको लेकर के इसको हमको छोटा करना है उस साइज़ तक जहाँ से ये बड़ा होना शुरू करेगा। इसके बाद क्रोमा की चला के इसका जो ग्रीन वाला इफेक्ट है इसको स्ट्रेंथ और शेडो सेलेक्ट करके हमको इसको सेव कर लेना है। फिर थोड़ा सा आगे बढ़ा के जो की फ्रेम वाला टूल है इसको हमको चालू करके इसको थोड़ा सा और स्क्रॉल करके आगे बढ़ाएंगे और इसको थोड़ा सा बड़ा करेंगे। बड़ा करने के बाद इसको हम उसी पोजीशन पे वापस से सेट कर देंगे। वापस से सेट करने के बाद फिर से हम थोड़ा सा आगे बढ़ा के की फ्रेम में जा कर के इसको थोड़ा सा और बड़ा कर देंगे।
थोड़ा सा और हमने इसको बड़ा किया। इसके बाद हम इसको आगे लेकर के जाएंगे और जहाँ तक हमारा बच्चा वापस आगे निकल गया है वहाँ तक जाने के बाद जो एक्स्ट्रा हमारा पार्ट है रॉ Video का, इसको हमको स्प्लिट करके कट कर देना है और जो हमारा पीआईपी जो लगा हुआ उसको भी हमको कट कर देना है। अब हम इसको देख लेते हैं एक बार ये कैसा बन रहा है। फ़िल्टर में जा कर के इसको हमको थोड़ा सा ब्राइट कर देना है ताकि हमारी स्क्रीन अच्छी दिखे। देखिए ये Video ऐसा कुछ बन जाता है फाइनली हमारे पास, जो कि हमने आपको पहले भी दिखाया हुआ था। अब बस इसे हमें सेव कर देना है। तो देखिए फाइनली हमारा प्रोडक्ट ये ऐसा बना हुआ है। अब जिस भी सॉन्ग में आप इसको चाहें इसको आप लगा सकते हैं।
तो दोस्तों आपने देखा कि कैसे हम इस वीडियोस को एडिट करते हैं। अगर आपको हमारी ये सीरीज़ पसंद आ रही तो प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइए। अगर आप ऐसे ही वीडियोस और देखना चाहते हैं, हम इस प्रकार के वीडियोस आपको बहुत सारे बताने वाले हैं ताकि आप भी हमारी तरह सारे वीडियोस को एडिट करके अपने चैनल पर लगा के अपने चैनल को ग्रो कर पाएँ और हमारी तरह आप अपने को सक्सेस बना पाएँ। Thank you for watching. धन्यवाद।